पूंकि जी, if increases 30 by P percent, 30 है उसको कितना increase कर रहे है P percent? बड़ा important सवाल, give same result as decreasing 90 by P percent, what is P percent of 150? यानि के, यानि के, यानि के, कि जो 30 है उसे हम P percent बढ़ाएंगे, तो same result आएगा जितना हम 90 को P percent decrease करेंगे, लेकिन दिल्चस बाते हैं उन्होंने P भी नहीं पूछा, यानि के, what is P percent of 150? तो यार दिखो, थोड़ा सब में एक दिमाग का इस्तमाल करना आना चाहिए, आपका इतना IQ level होना चाहिए, 30 को P percent बढ़ा रहो, let's suppose 40, 45, 50, कुछ ऐसी value होगी? 90 से P percent कम कर रहो, तो वही value आ चाहिए, 45 या 50, तो सबसे असान नमबर क्या होते हैं? लाइक 50, 25, अगर देखो 30 का 50 percent कितना होता है, 15? आप मुलोगे, sir, कैसे बेटा जब प्रैक्टिस करते होता है, फिर कुछ भी मसला नहीं रहता है, कितने कोशन लाइब में मैं मैं फर्स्ट टाइम कर आ रहा होता हूं, कितना पर्सन मैंने बढ़ाया, 50 percent, 90 को अगर 50 percent कम करो, 90 का 50 percent क्या होता है, 45, ठीक है, 90 में से 45 मैनेस करो, तो भी 45, यह बात तो होता है, कि P की वेल्यों कितनी है, 50, एक मिनट में कैस हो जाएगी, क्योंकि बड़ी simple value होती है, और ऐसी, देखो, value हो देंगे भी ऐसी, like 50, 40, ऐसी नहीं होगी, like 37, 32, इतनी दुश्मनी ही नहीं करेंगे आपसे, आगे कहरे है, what is P percent of 150, तो P percent 150 का निकालना है, यानि 50 percent of 150, 50 percent of 150, कितना होगा, 75 होगा, अंसर हा क्या, देखो, one side of rectangle increase by 20 percent, and other side of same rectangle is increase by 30 percent, what is percentage increase in an area of rectangle, यानि कि अगर एक side बढ़ आई है 20 percent, और दूसरी side बढ़ आई है 30 percent, what is percentage increase in area of rectangle, तो X 20, Y 30, आपको कह रहेंगे value निकालों, तो देखो एक X plus Y, plus XY upon 100, या हमारा formula होता है, X हो गया 20, Y हो गया 30, 20 into 30 upon 100, 20 और 30 को plus किया 50, या दो जीरो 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 गटे 6, आंसर हो जाएगा 56 percent, and बच्छो, this is very very important question, बहुत पेपर में इस तरहां के concept है सवाल आई, तेके, if one side of rectangle increase by 20 percent, and other side of same rectangle is decrease by 30 percent, what is percentage increase in area of rectangle, well, तेको, इस pattern पर बहुत समल आते हैं, कभी दोनों increase, कभी दोनों decrease, कभी एक increase, दूसरी decrease, बस एक बाद रखो, increase वाली के साथ plus, degrees वाली के साथ minus, 20 percent increase है, तो एक को X को या Y में से एक को भी plus 20 मालने, एक को minus 30 of formula में put किया, X के 20, Y की जगा minus 20, X के 20, Y की जगा minus 20, 20 minus 30 minus 10 हो रहे हैं, यहां भी दो 0 कट रहे है, तो minus 10 हो जाएगा minus 60, ओंगे यह साल भी बहुत आते हैं, if moon makes 20 percent more than हैमत, बहुत भाई की income 20 percent ज़्याद है किस से हैं हैमत भाई से, then हैमत income is what person less than more, तो हैमत भाई की income महुन भाई से कितनी कम हो नहीं है, क्या चाहिए, बड़ा ही प्यारा सावल, अब दिको एक बास सुनो, पहले क्या less जोज हो रहा है, more या less, तो more हो रहा है, मेरा formula होगा 100 x divided by 100 plus x, x की जगा में लिख दूंगा 20 20, क्योंकि 20 percent है, 40 लिखता होता, 40 लिखते था, नीचे होता है 100 plus x, अगर पहले more है तो, 100 plus 20, 120, कटेगा जी हम बिल्कुल कटेगा, 100 upon 6, 16.66 होता है, यह जो result है 100 upon 6, यह तना important result है कि आपको याद होना चाहिए, 16.66 यह इसको 16 whole 2 upon 3 percent भी लिख सकते हैं, लेकिन, लेकिन, लेकिन लेकिन लेकिन, लेकिन लेकिन अगला साल बिल्कुल यह थीजए, if cost of cd is 40 percent less than that of dvt, then cost of dvt is what percent greater than cost of cvt, तो तो दिको पहले क्या है लेकिन क्या लेकिन क्या बिल्कुल हो रहा है less, उपर वाले साल में पहले क्या यूजज़ा था mode, तो यहां प्लस आया था अभी भी देखो सब कुछ होई है लेकिन अब प्लस की जगा मैंने सी है बल्कुल रीजन पहले लव्स लैस्योस हो रहा है इस ताइब के साल देखो बड़े असानी से हो जाते हैं 100-40 60 काटम काटी होगी जी है यह 0 गटा यह करता जी है टूहंड़ेट अपॉन थी 66.66 बहुत बहुत हैं बात पर्संटेज बिल्कुल स्टाट से एक तो इस तरह हैं सवालात आते हैं जैसे कि कोई चीज फ्रेक्शन में दियो और कहा जाता है पर्संटेज में निकालो तो नियर य सब्सक्राइब करेंगे हैं 100 को 25 से काटेंगे 4640 24 आंसर हो जाएगा 24 इसी तरह जैसे कि 7 अपॉन 8 को पर्संट में करना है तो 7 अपॉन 8 को मल्टिप्लाइब किसे करते हैं तो वेल लेयर हंडिट अपॉन 8 12.5 होता है 7 से मल्टिप्लाइब करते 87.5 हो जाएगा और कभी उल पर्संटेज में करना है तो 100 से मल्टिप्लाइब और पर्संटेज फ्रेक्शन में करना है तो 100 से डिवाइड 32 को 100 से डिवाइड इवाइड होते को 4 के डिविल से 32 भी करता है तो चाहिएगा 8 upon 20